नमस्कार एक मुद्दत से आर्जू थी फुर्सत की वो मिली भी तो इस शर्थ पे कि किसी से न मिलो तो क्या करें सहाब दौर ही ऐसा है जितना कम से कम लोगों से मिलिए आप सुरक्षित रहेंगे आपके अपने सुरक्षित रहेंगे और आपके दिन को सुरक्षित रखने के प्रिश्चिक राशी में और चंद्रमा प्रिश्चिक राशी में पुर्येश करेंगे शाम आठ बच कर चालिस मिनट से शाम पांच बच कर तीस मिनट तक शिरी हरी शेहनी एक आदशी है चतुर मास प्रारमब हो रहे हैं शिरी विश्चनु शेहनु तो आप दौर ऐसा है कि दूरियां नई नजदीकियां बन गई हैं तो जिससे प्यार करते हैं उससे फिजिकली जितना दूर रहें उतना अच्छा है उनके लिए भी और आप के लि के लिए मेश राशी वालों के लिए जिन्दगी को फिर से नए वरोसे से देखने का समय आ गया है पहले जो मन भुजा हुआ था अब उसमें सुधार होता चला जा रहा है और आप नई प्रेर्णा के साथ मेहनत कर पार है इसका अच्छा फल कामकाज की सफलता की रूप में आपको जरूर मिलेगा ऐसा ही कहते हैं आपके तारे क्या करना चाहिए समय में आर्थिक स्थिती भी ठीक है और आपका मन किसी नए काम की और बनता भी चला जा रहा है घर परिवार में आपको अपनों का भी सहयोग मिला हुआ है कि आप किसी नए रास्ते को टोले और उसमे आपके अपनों की सहमिती भी आपको मिलती चली जाए फुल मिलाकर इसे ऐसे कहना चाहिए कि नई संभावनाओं को टोलने का अच्छा समय क्या न करें इस समय में काम और कारोबार को लेकर किसी चीज में बिना सोचे समझे कदम ना हो इसलिए कोई ऐसी जल्दबाजी भी न प्रिशप राशी वालों की मेहनत में कमी आ रही है और मन की परिशानिया बढ़ रही है इसलिए आपको लग रहा है जैसे फिर से मुश्किले दस्तक दे रही है पैसे से जुड़े फैसले गलत हो सकते हैं इसलिए भी सतर्कता से चलने की जरूरत है अपने मन में बिठाई ह हुई चिंताओं को दूर करेंगे तभी अपनी कोशिशों को सही दिशा दे पाएंगे क्या करना चाहिए समोंगे आपका भरोसा भी अच्छा है और आपकी आर्थिक स्तिती भी मददगार और अपने उपर किसी भी तरह का दबाव बनाते चले जाने से बचना होगे वैसे पैसे से जुड़े फैसले ध्यान पूरों की लेने होगे ताकि आपकी आर्थिक स्तिती संभली रहे अपने मन में किसी भी तरह की नकार आत्मक्ता बिठाते चले जाने से भी बचने की जरूत पड़ेगी क्या ने करें समय में लाब भी बन रहा है और अचानक बनती भी पर जीजेगा ताकि आपका पैसा कहीं फंसेना नहीं फंसेगा आप हमें हमारे साथ और हम आपको गाइड करते रहेंगे जोतिश गुरू की मदद से सर आगे बढ़ते हैं सवाल के साथ और सवाल जिनका है उनका नाम है जैश रमेश काठोर इनका सवाल है डेट ओव बर्थ है चार सितंबर 1987 टाइम है रात के एक बचकर पांच मिनट और जन्म स्थान है जलगाओं में इनका जन्म हुआ है तो जानना यह है उससे पहले लिख यह रहें कि पूरा परिवार आपके तारे देखता है और कई बार बड़े मुश्किल वक्त में बहुत जादा मदद मिली है आपके टिप से जैश जी बहुत-बहुत शुक्रिया कि आप ध्यान से सुनते हैं मकसद भी अमारा यही है कि सिर्व बुरे वक्त में ही नहीं अच्छे समय में भी आपके तारे को सुनिए ताकि बुरे वक्त से पहले आप उसके लिए तयार हैं वक्त खराब ना आए जाना आपके कुंडली है जी मिथुन लगन किया धनुगैशी कि महादश्या चल रही है जी राहू किया और अंतरदस्या चल रही है बिस्कृति की एप्रिल 2022 काम में कब सुधार होगा देखिए एक समय तो चल रहा है और आने वाले छे महीने यह अच्छा ही समय कहूंगा जिसमे काम कायद में सुधार होता चला जाए और आपका भरोसा भी बनता चला जाए तो यह बहुत अच्छी बात है वैसे आगे चलकर 2024 में आपके काम में और ज्यादा लाब का योग है और अच्छे से आपके काम में स्थे तो यह बहुत बड़ी बात है शादी में वैसे ही बहु कोशिश की जा सकती है अपनी और से अपकी परिवार की और से प्रयास किया जा सकता है वो समय है अक्तूबर नॉवंबर 2021 में अब से कह लिजे सवा साल के बाद उस वकित कोशिश जरूर कीजिए नहीं तो फिर तीन साल का इंतजार करना पड़ सकता तो आगे बढ़ते हो और अब बात करते हैं मिथुन और करक राशी आपकी तो आपका दिन कैसा है और इसे कैसे प्लान करना है समझिए जोतिश गूरू से मिथुन राशी वालों के लिए रिष्टों की अच्छाई भी बनी हुई है और आप लोगों पर फिर से भरोसा भी कर पा रहे हैं इसलिए शायद आपने अपनी इच्छाओं को बहुत ज़्यादा बढ़ा भी रखा है किसी प्यार करिष्टे को आगे बढ़ाने का भी बहुत मन है जिस वज़े से आप अपनों की सहमती और अपनों का सहयोग चाह रहे हैं क्या करना चीज समुएं इच्छाएं जरूत से ज्यादा बढ़ जाएं तो मुश्किलें दबे पाउं आ जाती है इसलिए सहज़ता अपनानी होगी और बहुत सूजबूच से फैसले करने होगे ये समय ही ऐसा है जिसमें हर रोज कुछ ना कुछ नया होता चला जा रहा है इसलिए भी समय लग जाने दें और जल्द बाजी में फैसले करने से बच्छें क्या न करें समय, कामकाज के शेत्र में बहुत सारा उतार चड़ाव हो सकता, यह समय ऐसा है जिसमें पैसा लग जाए पर लाब बनने में बड़ा सवक्त लग जाए, इसलिए किसी एक चीज में जुरोत से ज़्यादा निवेश ना करते चले जाए गर क्राशी वाले अपने घर परिवार की खुशियों को भली भांती समझ पा रहे हैं, और उनमें अपना अच्छा योग दे भी पा रहे हैं, फिर भी विचारों का मदभेद हो सकता है, जिसमें किसी ना किसी तरह का एहम का विचार जुड़ा हुआ हो, पुराने चलते हुए मदभेद फिर से उबर करा सकता है, क्या करना चाहिए समझ उस अच्छाई के और देखें, जो धनलाब के रूप में आपके लिए बनी हुई है, और ऐसे में अपनी आर्थिक सिती को संभालने की भी कोशिश कर ले, अपनों की जूरतों को पूरा करते चले जाने से सुख का क्या न करें समझ काम और कारोबार को लेकर अपने मन में प्रत्योगिता की भावना लानी होगी, ताकि आप जंदगी में कुछ बेंतर कर पाएं, सिर्फ बदलाव करना ही हर समस्या का समधान नहीं हो सकता, क्योंकि ऐसा करने से भी नुक्सान भरी परिस्तियां बनी रह सकत तो सिर्फ बदलाव ही हर समस्या का समधान नहीं होता, कभी-कभी इस धिरता भी समस्या से बच कर निकल जाने का रास्ता देती है, आगे बढ़ते हैं, सिंग और करने आज़े तुश्गुरू, इनके लिए आज किस तरह के रास्ते बन रहे हैं और ये क्या करें, क्या विल होता के रास्ते खुलेंगे, अपनी मेहनत को सही दिशा में लगाने से फायदा जरूर होगा, क्या करना चाहिए समय में, कामकाज में तरक्की पाने का समय है, जिसके लिए लोगों से तालमेल बेहतर करना होगा, हो सकता ऐसे में लोगों की आपके प्रती इर्शा भी बनी इसलिए थोड़ी सी सतर्कता तो बनानी ही पड़ेगी, कामकाज से जुड़ी स्थिर्ता बनाय रखने से पायदा भी जरूर होगा, क्या न करें इस समय में, तकदीर को आजमाने की कोशिश बिलकुल न करें, और ऐसा करते हुए घर परिवार में रिष्टों पर भी कोई ब इस अच्छाई को बनाय रखने के लिए लोगों से मधूरता से पेश आने की जरूरत है, और अपने मन में बिठाई हुई किसी भी तरह की कड़वाट को दूर कर देने की जरूरत है, जिन्दगी का सच्चा सुख तब बनता है, जब इनसान लोगों से सहच्छता से पेश और अपने संबंदों में मधूरता बनाये रखे, क्या करना चाहिए समगे, आर्थिक सिती ठीक है और आपको अपनों का आशिरवाद भी मिला हुआ, इस अच्छाई को बनाये रखने के लिए पैसे से जुड़े फैसले बहुत ध्यान पूर अपलेने होगे, और कामकाज के शेतर में किसी भी तरह का गलत फैसला करते चले जाने से भी बचना होगा, कोई बड़ा कदम उठाने से पहले एक बार रुक जाने की ज़रूर पड़े, क्या न करें समगे, लोगों से मिलते हुए सहयोग के पीछे भी कोई न कोई चुनालती हो सकती है, इसलिए रिष्टो को संभालने में आप अपनी और से कोई गलती ना करते चले जाएं, बार बार अपने फैसलों को बदलते चले जाने से भी इस समय कोई लाव होने बार तो फैसलों को बार बार बदले नहीं, इससे लाव नहीं होगा, कॉम्प्लिकेशन्स मुश्किल ही हो सकता है, बढ़ जा क्या जोकिम उठाएं, तो कोई फाइदा होगा इस समय, इस समय को ध्यान में लगते हुए, इस समय वैसे भी थोड़ा सा कॉप्लिकेटेड है हरे के लिए, और दूसरा अपने वहन और अपने घर का सुख जीवन में कब तक मिल सकता है, अशीश आपकी कुंडली है, मिथु पुरा फल मिलता चला जाए, और आगे ग्रोथ की उपर्चुनिटीज भी मिलती चली जाए, देखिए आपकी कुंडली भी ऐसा ही कुछ दर्शारी है, कि अब से एक साल के बाद ऐसा योग बनेगा, जो आपकी प्रोग्रस दर्शाएगा, तो फिल हाल इस समय कोई बड़ा रिस्क लेने की जुरोथ नहीं है, थोड़ा सा धैरे रखना पड़ेगा, वैसे भी अपने सपनों को सकार करने के लिए थोड़ा सा वक्त लगता है, थोड़े से धैरे के साथ ही इंसान को एक कदम आगे बढ़ाना पड़ता है, आपने भी जो बाकी चीज़ें कहीं है, जि कैसा देखते हैं आज के दिल, और इनके लिए खास बात क्या है, क्या करें क्या ना करें आज अपने विवार को ऐसा बनाएं जो लोग आपकी बात को समझ पाएं, काम के प्रती भी अच्छाई बनी हुई है और आपका समर्पन भी अच्छा है, पर सक्त होते हो विचार आपकी मुश्किलों को बहा सकते हैं, ऐसा ही करते हैं आपके पार, क्या ना करें इस समों में, अ किसी भी तरह का खत्रा मौल लेना ठीक नहीं है, जल्द बाजी में लिए गए फैसलों की वज़े से भी अपनी अच्छी भली आर्थिक सित्य को किसी खत्रे में डालते चले जाना इस समय ठीक नहीं होगा, क्या करना चाहिए समों में, रिष्टों की मधूरता बनाए रखन का समय है, जिसके लिए आपको अपनों के लिए वक्त निकालना होगा, कामकाच से जुड़े दवाव अपनी जगाए हैं और घर पर रिवार की खुशियों को बनाए रखना इस समय ज्यादा जरूरी होगा, क्या न करें इस समय में, किसी प्यार के रिष्टे को बढ़ावा धनू और मकर, इनको भी तैयार होना है आज के दिन के लिए, परिस्तितियां कैसी भी हों, कुछ बेहतर करने का प्रयास करना है, तो कैसे क्या प्रयास करें और क्या ना करें धनूर आशिवालों की आर्थिक स्तिती बेतर होगी तो आपका भरोसा जगेगा और आप कुछ बेतर फैसले भी ले पाएंगे वैसे भी ये समय आपकी जिंदगी की खुश्यों को बनाया रखने के लिए आपकी मदद करता चला जाएगा क्या करना चाहिए समय में लाब कमाने की इच्छा ही इंसान को प्रेणा देती है कि इंसान कुछ बेतर कर पाए फिर भी विनमरता बनाया रखनी होगी क्योंकि यह समय आपके प्रबल होते हैं विचारों को दर्शार है जिसकी वज़ए से विचारों का मदभेद उबर सकता है और उसे ही संभालने की कोशिश करनी होगी क्या न करें इस समय में दूर स्थान से जुड़े विकल्प अच्छे लग सकते हैं पर जल्द वाजी में कोई ऐसा फैसला न करें जो आपके असंतोश को जाहर करता चला जाए इसलिए दूर स्थान से जुड़े फैसलों का असर अपने रिष्टों पर भी बिल्कुल ना पढ़ने दूर से बहुत सारी चीजों को एक साथ छेड़ने की गलती बिल्कुल ना करें अगर किसी चीज के बारे में पूरी जानकारी नहीं है तो उस दिशा में अपने कदम बढ़ाना आनिकारक हो सकता है क्या करना चाहिस समय में अपनी शम्ताओं को निखारना होगा और भविष्य के लिए खुद को तयार भी करना होगा ऐसा करने के लिए आपका फोकस बहुत अच्छा बना हुआ है जिसका पूरा फाइदा उठाया भी जा सकता है क्या न करें समय में आपकी आर्थिक स्तिती ठीक है और उसे अपनी मेंट से बढ़ावा दिया जा सकता है पर किसी तरह की यात्रा बदलाव का विचार बनाना इस समय ठीक नहीं है क्योंकि उस विचार को बहुत दोर तक निभाना भी इस समय आसान नहीं तो ये वक्त किसी यात्रा का नहीं है जहां हैं वहीं रहे देगे राज़फल भी समय के हिसाब से ही आपको गाइड कर रहा है ये समय वाकई कहीं आने जाने का नहीं है ये थास्तिती बनाये रखें सुरक्षित रहें बेहतर भविश्य के लिए खुद को तैयार करें सरागे अब बात कर लेते हैं हम कुम वर्मीन की तो इनको अपने आपको किस तरह से इन बदली हुई परिस्तितियों में इस डर भरे महौल में खुद को सुरक्षित रखना है तयार रखना है और बगएर किसी डर के कुछ बेहतर करना है कुम राश्यवाले ही समझ लें कि जिंदगी की खुश्यां इस बात पर निर्वर करेंगे कि आप अपने मन में कितना धैरे बना बाते हैं आर्थिक स्तिति संबली हुई और स्थिर्ता बनाया रखने में ही फायदा है क्योंकि ऐसा फैसला करने से ही आप अपने धैरे को बना पाएंगे और लोगों पर दर्शा भी पाएंगे क्या करना चाहिए समागे जिन्दगी की खुशियों को बनाया रखना है तो दूरिया बनाते चले जाने से मचना होगा और आप बार-बार कोई न कोई ऐसे फैसले लेते चले जा रहे हैं जिसमें आपको लोगों से दूर रहना पड़े हर चीज के पीछे कोई न कोई ऐसी स सित्य हो सकती है जिसके लिए सतर्क रहना बहुत जुरूर है क्याने करें समय में काम से हर तरह का लाब बना हुआ है पर लाब को संभालने की दिशा में लाब पर वह होते चले जाना ठीक नहीं है अपनी कोशिशों को भी इस रूप से बनाये रखें जिसमें आपके लिए लाब लगातार बना रहे और आपकी और से किसी भी तरह की कमी ना मीन राशी वालों के प्रदर्शन में कमी आएगी तो उसका असर दबाव के रूप में कामकाच पर पड़ेगा इसलिए अपने दबाव को भी अपनी मेहनत से ही संभालना होगा और अपने कामकाच को बहुत उंचे स्तर तक ले जाने की कोशिश करनी होगी यह सफलता भरा समय है इसका पूरा फाइदा उठाना हो क्या करना चाहिए समय में मेहनत का रास्ता जरूर अपना है पर अपने मन में भरोसा भी जगाए रखें कि आप बहुत कुछ कर सकते हैं अपने ग्यान और अपनी जानकारी को इस्तमाल करने से ही इस समय फायदा हो सकता क्या ना करें इस समय में, कई तरह की भागेशाली परिस्तियां हैं आपके सामने जिस बारे में सोचा जा सकता है और इस बात को भी समझ लें कि किसी भी प्रयास में लाब और हानी दोनों ही परिस्तियों को साथ ही साथ कबूल करना होगा सिर्फ लाब की उमीद लगाकर इस समय फैसले करना ठीक नहीं होगा तो सिर्फ लाब की उमीद में ही फैसले करने हैं सोच समझ कर जो सही हो उचित हो वो तै करना है फیर आगे जोतिश गुरुव अब जैक पॉट का रूप करतें तो जैकपॉट में अट किस राशी के नाम क्या खास निकलने वाला है? मितुन राशी वालों के लिए आज के दिन में खास ही है जी कि काम काज को बढ़ावा देने के लिए अपना भुरोसा भी जगाना होगा और लोगों से भी उसी भुरोसे से जोड़ना होगा आपसी तालमेल बनाया रखने से बहुत सारी चीज़ें आपके हित्मे बंती चली जाएंगी और जिन्दगी की चुनोतियों को संभालना भी असान होता चला जाएगा तो इसी के साथ वक्त आगया है आप सबसे इजादत लेने का जोतिश गुरू आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया आज के लिए जी नमस्कार तो कल एक बार फिर से आप सब की मुलाकात होगी जोतिश गुरू से कल दिन कैसा है उससे समझने जानने और तयारी करने के लिए अगर आप कुछ सवाल कोई समस्य हमसे शेयर करना चाहते हैं तो आपके तारे at आजतक.com हमारा इमेल आईडी है वेबसाइट है www.aastak.in.com